चलिए एक क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में क्या कहता है हमारा कि हमारे पास क्या क्या गिवन है। एक तो सेलिंग प्राइस गिवन है हमें बीस रुपये, वेरिएबल कॉस्ट ग्यारह रुपये, वेरिएबल सेलिंग कॉस्ट तीन रुपये, फैक्ट्री ओवरहेड पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये और फिक्स सेलिंग हमारा ये दे रखा है। तो ये दोनों हमारा फिक्स है, ठीक है, और ये दोनों हमारा वेरिएबल है। यहाँ पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि आपका सेलिंग वाला देखेंगे या मैन्युफैक्चरिंग, फिक्स कॉस्ट मतलब फिक्स चाहे कोई भी पोर्शन का हो, तो दोनों पार्ट है हमारा। कहता है ब्रेक इवन पॉइंट आपको निकाल के बताना है, amount of sales in rupees, rupees में बताना है। तो ब्रेक इवन पॉइंट अगर आपको रुपीस में बताना होता है ना, तो सिंपल सी बात है, ब्रेक इवन पॉइंट अगर आपको रुपीस में चाहिए तो दो तरीके हैं, या तो आप करो fix cost divided by pvr, तो इनटू में हंड्रेड, ये डायरेक्टली आपका रुपीस में आएगा, या फिर आप कर सकते हो रुपीस में कन्वर्ट करने के लिए, तो सबसे पहले करोगे fix cost divided by CPU, तो इससे निकल के आएगा आपका यूनिट, और आप रुपीस में कन्वर्ट करने के लिए break even point is equal to unit जो निकल के आया उसको मल्टीप्लाई कर दोगे सेलिंग प्राइस से, तो ये रुपीस में आ जाएगा। तो हम कोई भी किसी से भी करेंगे दोनों से आंसर सेम रहेगा। तो सब, सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास यूनिट नहीं पता कि कितने यूनिट बेच रहे हैं। अपने क्वेश्चन में क्या कहता है कि सर हमारे पास है बीस रुपये पर यूनिट, पाँच हज़ार चालीस हज़ार कॉस्ट, ब्रेक इवन पॉइंट निकालना है रुपीस में, ठीक है। Number of unit must be sold, इतने प्रॉफिट कमाने के लिए कितने यूनिट सोल्ड करने होंगे। How many unit sold earn net income ten percent on sales, ठीक है। bcom में आया हुआ क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सिंपली पहले हम ब्रेक इवन पॉइंट निकाल लेते हैं। तो break even point is equal to यही फॉर्मूला लगाएंगे। तो सर यहाँ पे कंट्रीब्यूशन क्या है, यहाँ निकाल लेते हैं कंट्रीब्यूशन को। कंट्रीब्यूशन होगा सर यानी सीपीयू सेल्स माइनस में वीसी जो कि हमारा बीस रुपये है और माइनस में फोर्टीन। फोर्टीन कैसे आया, इन दोनों को ऐड करके वीसी है ना फोर्टीन, तो सिक्स रुपये आ गया। फिक्स कॉस्ट क्या आ गया, पाँच लाख चालीस हज़ार और दो लाख बावन हज़ार, पाँच लाख चालीस हज़ार प्लस दो लाख बावन हज़ार, नाइन फिफ्टी टू। सर आ गया nine seven ninety two, seven ninety two.
Seven ninety two divided by seven ninety two divided by छः रुपये डिवाइड छः, तो सर ब्रेक इवन आ गया एक लाख बत्तीस हज़ार। ठीक है, रुपीस में पूछा है तो इसको मल्टीप्लाई किससे कर देंगे सर, एक लाख बत्तीस हज़ार यूनिट आया है, मैंने बताया ना कि यूनिट को सेलिंग प्राइस से मल्टीप्लाई करिए, तो ब्रेक इवन पॉइंट रुपीस में आपको चाहिए तो एक लाख बत्तीस हज़ार मल्टीप्लाई बीस मल्टीप्लाई ट्वेंटी, तो ये आ गया सर छब्बीस लाख चालीस हज़ार। First answer done. Second, number of unit sold, profit कितना कमाने चाहते हो सर आप? आप साठ हज़ार रुपये कमाना चाहते हो, तो क्या होगा? पॉइंट नंबर टू देखिए सर, हमारा इसको डिज़ायर सेल कह देते हैं, है ना। डिज़ायर सेल क्या होता है हमारा सर? फिक्स कॉस्ट और प्लस में जो प्रॉफिट कमाना चाहते हैं वो रख लीजिए आप, और डिवाइडेड बाय आप सीपीयू कर दीजिए तो नंबर ऑफ यूनिट आ जाएगा। तो फिक्स कॉस्ट तो वही आ जाएगा seven ninety two. Desire sales question में कह रहा है कि आपको प्रॉफिट कितना कमाना है सर, साठ हज़ार, तो साठ हज़ार रुपये डिवाइडेड बाय आप क्या करेंगे, डिवाइडेड बाय आप कर देंगे सीपीयू यानी सिक्स रुपये, तो seven ninety two plus sixty thousand divided by six, तो ये आ गया सर वन फोर्टी टू। दूसरे का भी आंसर डन, सेकंड का भी आंसर क्या हो गया sir, done. How many unit sold must earn profit, net profit पे आपको दस परसेंट का चाहिए, नेट प्रॉफिट पे दस परसेंट यानी सेल्स पे दस परसेंट कमाना चाहते हैं। तो सर बहुत सिंपल सी बात है इसका, देखिए point number three, point number three, point number three में क्या होगा, हम रखेंगे क्या, सिंपल सी बात है, sales is equal to V C plus F C plus profit, यही रहता है। मान लेते हैं हम यूनिट एक्स सोल्ड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा ट्वेंटी एक्स, वी सी हमें नहीं दे रखा, वी सी कितना है फोर्टीन है, तो ये आ जाएगा फोर्टीन एक्स, यूनिट माना, लेट यूनिट एक्स मान लिया, एफ सी पता है सेवन नाइन्टी टू, और प्रॉफिट कितना अर्न करना चाहता है सर ये टेन परसेंट सेल, तो सेल्स ये है इसका टेन परसेंट यानी टू एक्स। सॉल्व कर लेते हैं, सिक्सटीन हो गया ये, सिक्सटीन ट्वेंटी तो फोर एक्स आ जाएगा यहाँ पे, और ये आ जाएगा सेवन नाइन्टी टू। डिवाइड कर लीजिए सर, आंसर आपके सामने है, seven ninety two divided by four, यानी आ गया सर ये one ninety eight. One ninety eight unit अगर आप बेचते हैं तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा टेन परसेंट ऑन सेल्स। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं दे रहा हूँ कि आप इसको प्रूफ करेंगे, इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे और प्रूफ करके आपको बताना है, ठीक है ना। तो ये था हमारा एक क्वेश्चन फाइव पॉइंट फोर, और ऐसे ही सारे क्वेश्चन हैं।
आपके कंटेंट में मैं सारे क्वेश्चन अपलोड कर दूंगा और सारे क्वेश्चन करने के बाद जो डाउट होगा वो डाउट सेशन लगा लेंगे। मेरी तरफ से ये चैप्टर जो है वो लगभग लगभग सारे कॉन्सेप्ट हो चुके हैं, ख़त्म, इतने सारे, बस प्रैक्टिस आपको करना है। मैं अभी क्वेश्चन सिर्फ प्रैक्टिस करवा रहा हूँ आपको। तो चलिए एक और नए क्वेश्चन पे मिलते हैं। चलिए नए क्वेश्चन की बात कर रहे थे, तो ये रहा हमारे सामने एक न्यू क्वेश्चन। न्यू क्वेश्चन में क्या है सर, कहता है एक कंपनी है, फिक्स एक्सपेंस आपका दे रखा है इसका नब्बे हज़ार, विद सेल्स आपका है हमारा थ्री लाख, नब्बे हज़ार का फिक्स कॉस्ट है सेल्स, और प्रॉफिट अर्न करता है हमारा साठ हज़ार रुपये, ठीक है। यानी हमें दे रखा है सेल्स, सेल्स है तीन लाख, थोड़ा और इसका थिकनेस बढ़ा लेते हैं, और इसी सेल्स पे हम प्रॉफिट कमाते थे सर, कितना प्रॉफिट कमाते हैं हम, साठ हज़ार, और यहीं पे हमारा फिक्स कॉस्ट जो है वो है सर नब्बे हज़ार। तो कंट्रीब्यूशन अगर मैं आपसे पूछूं सिंपल, तो कंट्रीब्यूशन निकल सकता है, सिंपल सी है एक लाख पचास हज़ार, क्योंकि क्या होता है कंट्रीब्यूशन, फिक्स कॉस्ट प्लस में आपका प्रॉफिट को भी कंट्रीब्यूशन ही बोलते हैं। ये पहले कर रखा है इसलिए ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे हम। Calculate profit volume ratio if the next period, कहता है प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो निकालिए, if the next period company suffer loss thirty thousand, अगर कंपनी को अगले साल लॉस हो जाए तीस हजार का तब। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कहता है प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो निकालना है, और अगला पॉइंट कहता है यहाँ पे थोड़ा सा ए पॉइंट आ जाना चाहिए क्योंकि बी पॉइंट है ना, ए पॉइंट ये होगा। पहले तो हम प्रॉफिट वॉल्यूम pvr बता देते हैं सर। तो वेरी सिंपल, pvr क्या होता है, कंट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स इनटू में हंड्रेड। हमारे क्वेश्चन में कंट्रीब्यूशन निकाला था अभी one fifty divided by three lakh into में हंड्रेड, दैट इज क्या होगा हमारा चार फिफ्टी परसेंट आ जाएगा ना, एक लाख पचास हजार इंटू हंड्रेड फिफ्टी परसेंट, ये आ गया पचास परसेंट। ठीक है, अगले पॉइंट पे चलते हैं। ए पार्ट क्या कहता है सर, कहता है कि अगर कंपनी सफर करे loss, if next period company ने सफर लॉस करा तो pvr बताइए। बिल्कुल बता देते हैं, अगर कंपनी लॉस करेगा तो देखिए फिक्स कॉस्ट हमारा कितना था हमारा सर, फिक्स कॉस्ट था हमारा नब्बे हज़ार, ये तो बदलेगा नहीं। लॉस जो है वो माइनस हो जाएगा सर। लॉस हमारा कितने का है, लॉस है हमारा क्वेश्चन में देखा जाए तीस हज़ार का, तो न्यू कंट्रीब्यूशन आ जाएगा हमारे पास, और न्यू कंट्रीब्यूशन आ जाएगा साठ हज़ार। सर अब pvr निकाल लेते हैं, pvr आ जाएगा साठ हज़ार डिवाइडेड बाय सेल्स में कोई बदलाव थोड़ी होगा, ये मतलब थोड़ी है कि लॉस हो गया तो सेल्स बदल जाएगा।
इंटू हंड्रेड, तो साठ हज़ार डिवाइडेड बाय तीन लाख इंटू में हंड्रेड, तो सर ये आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट pvr। तो जब कुछ भी नहीं हुआ तब pvr और अब pvr। What is the margin of safety if profit आपका ये दे रखा हो और ए के हिसाब से बताना है, अब अब ए के हिसाब से एमओएस, तो sir margin of safety MOS का फॉर्मूला क्या होता है आपको याद हो तो MOS is equal to profit divided by pvr लिखवाया था ना। तो एमओएस कहता है ए पॉइंट के हिसाब से बताओ, तो ए पॉइंट के हिसाब से ये है, तो प्रॉफिट हमारा कितने का है साठ हज़ार, और ए पॉइंट के हिसाब से pvr हमने पॉइंट टू निकाला है, पॉइंट टू निकाल लिया, ठीक है ना। तो साठ हज़ार डिवाइडेड बाई पॉइंट टू, तो ये आ गया सर तीन लाख रुपए हमारा एमओएस होना चाहिए, मार्जिन ऑफ सेफ्टी तीन लाख, हमने कम तो नहीं निकाल दिया, ठीक है। मार्जिन ऑफ सेफ्टी कितना होना चाहिए हमारा तीन लाख। तो ये था सर हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव पॉइंट सिक्स। देखो मैं लगातार क्वेश्चन कर रहा हूँ, जो क्वेश्चन अगर मैं छोड़ रहा हूँ तो वो आपने करना है, ठीक है ना। तो फाइव पॉइंट सिक्स, कोई दिक्कत है इसमें बताइए फटाफट।